वेलकम. आज हम कक्षा तीसरी की EVS की पाठ्य पुस्तक है, जिसका नाम है झरोखा। बड़ा ही प्यारा नाम है। इसका पाठ नंबर आठ करेंगे। यहाँ देखो, जैसे कि आप लोग मेरे साथ देख पा रहे हैं, पाठ आठ, उपजे सोना खेतों में। अब ये सोना खेतों में कैसे होगा? सुनार के पास तो हमने सुना है, तो खेतों में क्या होती है? फसल। तो फसल क्या है? एक तरह का सोना है, लेकिन यहाँ जो स्पेशल कहा गया है वो गेहूं के लिए। गेहूं क्या है? सुनहरे रंग का होता है ना, तो उसे सोना भी कहते हैं। दूसरा सोना जो खाने वाला, और जो हम आ, ये गहने बनाते हैं वो सुनार से मिलता है, उसका मतलब भी सोना होता है। ठीक है, तो उपजे सोना खेतों में, जितना कीमती सुनार के पास वाला सोना होता है वही सोना, यानी कि उतना ही कीमती खेतों में हमारी फसल होती है, जो गेहूं जिस पे हम जीवित रहते हैं, जिसकी हम रोटी या अन्य पकवान बनाकर खाते हैं। ठीक है, आइए, बड़ा ही इंटरेस्टिंग पार्ट है, उसको पढ़ते हैं क्या बताया गया है। सबसे पहले तो देखो ये फोटो है जो, इसको बड़े ही ध्यान से देखो, मैं थोड़ा सा बड़ा कर देती हूँ। यहाँ देखो क्या कर रहे हैं, ये खुशी में नाच रहे हैं, जिसमें दो लड़कियाँ हैं और दो महिलाएँ हैं। आइए ये खुशी में क्यों नाच रहे हैं इसके बारे में भी जानते हैं। चलिए साथ में पाठ पढ़ते हैं। अक्टूबर का महीना है। अब ये देखो सितंबर चल रहा है, इसके बाद क्या आएगा? अक्टूबर का महीना, जिसमें थोड़ी थोड़ी ठंड पड़ने लग जाती है और उस महीने में दशहरे आदि त्यौहार आते हैं और दिवाली का त्यौहार नवंबर में आता है, यानी कि खुशियों का महीना आ जाता है ना, इसमें गर्मी ख़त्म हो जाती है, सर्दी की शुरुआत होती है। तो अक्टूबर के महीने की बात हो रही है, खेतों में गेहूं बोने की तैयारी चल रही है। तो इस समय जो मौसम है, गर्मी ख़त्म हो जाती है, वातावरण में नमी आ जाती है और कुछ फसलें हैं जो इस महीने में उगाई जाती है, बोई जाती है, तो उसके लिए कम पानी की ज़रूरत पड़ती है और वो बहुत जल्दी बढ़ती है, फलती फूलती है। चलिए देखते हैं आगे क्या बताया है। कल मैं भी पिताजी के आ, साथ ट्रैक्टर पर बैठकर खेत में जाऊंगी। अब यहाँ देखो ट्रैक्टर, कार की बात नहीं हो रही है। इससे क्या पता चलता है? किसान है। किसान क्या है? खेती करता है। तो आजकल उसे क्या है, पहले के ज़माने में बैल होते थे तो बैलगाड़ी बनाकर जाता था जहाँ भी जाना होता था, लेकिन आजकल के ज़माने में उसके पास ट्रैक्टर होता है, जिससे वो क्या है, खेतों की जुआई, जोताई, बुआई और अन्य कार्य करता है, कटाई आदि करता है। पीछे वो मशीन बदल जाती है, आगे वाला ट्रैक्टर का वही रहता है। तो जो ये जाऊंगी से पता चल रहा है कोई लड़की बात कर रही है और वो कहाँ जाएगी? ट्रैक्टर पर बैठ के जाएगी। और कहाँ पर जाएगी?
खेत में जाएगी। और किसके साथ जाएगी? अपने पिताजी के साथ। ठीक है, आगे क्या लिखा हुआ है? मेरी छोटी बहन तो कल से ही गुनगुना रही है। अब यहाँ हम ये देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं, ये देखो ये बड़ी बहन है, ये छोटी बहन, और ये छोटी बहन क्या गुनगुना रही है? ये इनकी मम्मियाँ हैं और ये इनके रिश्तेदार होंगी दोनों महिलाएं, और ये उसके पिताजी हैं। गेहूं, खेतों में गेहूं बोने की तैयारी चल रही है, तो आप थोड़ा सा इसको ध्यान से देखें। यहाँ देखो, यहाँ ये खेत की ज़मीन है, दिख रही है मिट्टी का रंग, पीछे हरियाली है और इसने पगड़ी बांधी हुई है और यहाँ डब्बे में इसने गेहूं लिया हुआ है और वो खेतों में गेहूं बिखेर रहा है, यानी कि गेहूं तैयारी कर रहा है बोने के लिए, तो वो हाथों से गेहूं गिराकर बो रहा है। ठीक है, ये उसके पिताजी हैं। और एक गाना भी गुनगुना रही है छोटी बहन, क्या गुनगुना रही है आइए पढ़ते हैं। हरा भरा हरियाणा महारा, सबते आगे लाना से, आओ चाला खेता में सोना इप उपजाना से। यानी कि क्या कह रही है, हरा भरा यानी कि हरियाली है। हरियाणा आप लोग जानते हो, जिस ज़िले में रहते हो हरियाणा है, राज्य हरियाणा है, और हरियाणा के किसी भी ज़िले में रह लो आप, सारी जगह यानी कि पूरे हरियाणा में हरियाली है। हरियाली का मतलब क्या है, खेत है। अगर आपने सफ़र भी किया होगा बस में, ट्रेन में, तो देखा होगा सबसे ज़्यादा हरियाली हरियाणा में है। सबसे आगे लाना से मतलब पहले नंबर पे लाना है, इसको पीछे नहीं जाने देना। आओ चलना खा खेता में, खेत में चले, कह रही है लड़की, कह रही है आओ खेत में चले, सोना इब उपजाना से। सोना क्या है, गेहूं, यानी कि उसके पिताजी गेहूं बेने की तैयारी चल रही है, तो गेहूं क्या होता है, सुनहरी होता है, इसलिए उसे सोना कहा है। तो गेहूं को उगाना है, लगाना है खेतों में। तो ये सारे इसी को गाते हुए नाच भी रहे हैं, खुश भी हो रहे हैं और ये चार लाइनें बोल रहे हैं। अब आगे चलते हैं, क्या है, हमारे पड़ोसी नंदू ताऊ, यानी कि अब क्या है, ये जो इंसान दिख रहा है इसका नाम नंदू है और ये इसके पिताजी से उम्र में बड़े हैं। पिता के बड़े भाई को क्या कहते हैं, ताऊ जी। ठीक है, तो ये कह रहे हैं हमारे पड़ोसी नंदू ताऊ के कई खेत हैं। ठीक है, उन्होंने सरसों की बुआई पहले ही कर ली है। अब आप लोग जानते होंगे जिनके खेत हैं, ठीक है, जिनके दादा या नाना या घर में कोई भी लगाता है, पापा वगैरह खेती खेती का काम करते हैं या देखा हो आस पड़ोस में, तो जो अक्टूबर नवंबर का महीना है उसमें क्या है, गेहूं लगाई जाती है और सरसों का साग इसी मौसम में आता है ना, जल्दी तैयार हो जाता है, तो पहले सरसों की बुआई कर ली जाती है, सरसों लगा लेते हैं, सरसों जल्दी तैयार हो जाती है। ठीक है, तो क्या करते हैं, सरसों की बुआई पहले ही कर ली है। ये ताऊ है ना, नंदू ताऊ, इन्होंने ये देखो पीछे क्या है, हरियाली दिख रही है।
ये हरियाली दिख रही है और ये इनका ट्रैक्टर है। तो इन्होंने क्या है, सरसों लगा ली है। अब यहाँ दूसरी फोटो देखो, सरसों की फसल लहला रही है, यानी कि हरियाली है, फसल तैयार हो रही है, कटी हुई है और हाथ में लेके बड़े खुश हो रहे हैं, ठीक है। उसके बाद ये पेज नंबर छप्पन का काम पूरा हुआ है। इसमें एक चीज़ और है कि खेतों में अथवा एक स्थान पर बहुत सारे एक जैसे पौधे को लगाना फसल कहलाता है। फसल क्या होती है? ऐसे नहीं है कि आप अपने एक आलू लगा दिया, एक गेहूं लगा दिया, एक चावल लगा दिया, नो। आपने क्या है, मान लो ये इतनी ज़मीन है तो ज़मीन के एक टुकड़े में, बहुत सारे टुकड़े में आपने आलू ही लगा दिया या गेहूं लगा दिया या चावल लगा दिया, तो ये जो इकट्ठी चीज़ लग जाती है ना, गेहूं चावल जो भी है, अनाज है, चाहे सब्जियां हैं, उसको फसल कहते हैं, ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं पेज नंबर सत्तावन पर, जिसमें क्या है, आपसे कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। जो ऊपर पेज नंबर छप्पन आपने पढ़ा है उसी के समझ या जो आपने अपने आसपास देखा है उसके आधार पर आपने इन प्रश्नों के उत्तर देने हैं। और देखो लिखा भी हुआ है, क्या लिखा हुआ है, सोचो और लिखो, सोच कर लिखना है। तो पहला प्रश्न देखते हैं हम, सोचते हैं और फिर लिखेंगे। क्या तुमने खेत देखे हैं? सोचना है अब आपने। अगर आपने देखे हैं तो लिखोगे हाँ, नहीं देखे हैं तो नहीं। जो हरियाणा के हैं उन्होंने लगभग सफ़र करते हुए या आते जाते हुए हमेशा देखे हैं, तो इसका उत्तर लिखेंगे हाँ। जैसे मैं इसका उत्तर लिखती हूँ, बड़ा कर लेती हूँ ताकि आपको दिखे, सुंदर सुंदर लिखना है उत्तर, हाँ, ठीक है। अब उसके बाद में क्या पूछा हुआ है, यदि हाँ तो कहाँ। तो आप क्या कर सकते हो, जैसे जिनका खुद का खेत नहीं है, जो गाँव में है उनके तो खेत हैं, उन्होंने देखा है। जो गाँव के स्कूल हैं तो वो स्कूल जाते हुए खेत रास्ते में देख लेते हैं। मान लो उनकी खुद की ज़मीन नहीं है, लेकिन जो रास्ते से जाते हुए स्कूल तक पहुँचते हैं तो वहाँ खेत मिल जाते हैं, ठीक है। लेकिन जो प्रॉपर शहर के हैं वो उन्होंने कहाँ देखा, वो या तो अपने दादाजी के घर घूमने गए होंगे जो गांव में रहते हैं, या नाना नानी या मामा मामी, या वैसे ही अपना एक पिकनिक बनाने के लिए कहीं घूमने गए हो तो रास्ते में उन्होंने देखा होगा। तो आप इसका उत्तर कहीं कुछ भी लिख सकते हो। तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ हाँ गांव में। तो किसका गांव हो सकता है, वो नाना नानी का भी हो सकता है, दादा दादी का भी हो सकता है, ठीक है। ये उत्तर हो गया आपका। आपको जो समझ में आए वो लिखोगे, मैंने जो देखा है वो लिख दिया, या स्कूल जाते हुए या कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है।
दूसरा प्रश्न है, तुमने वहाँ क्या क्या देखा? अब मान लो आप ट्रेन से जा रहे हो, आपने रास्ते में खेत देख लिया, तो खेतों में क्या दिखेगा? सबसे पहले आपको एक झोपड़ी दिखेगी, झोपड़ी बनी होती है, वहाँ कुछ पशु भी बंधे हो सकते हैं, गाय भैंस, ठीक है। और क्या है, वहाँ ट्रैक्टर हो सकते हैं और हल जोतने के लिए ट्रैक्टर, ट्रॉली, ये मशीनें होंगी। और क्या हो सकते हैं, खेत में आपको फसलें दिखेंगी, जिस सीजन का है, या सब्जियाँ लगी है तो सब्जियाँ दिखेंगी, कुछ किसान दिख सकते हैं। और क्या है, खेत में क्या होता है, जो गाय भैंस होता है उसके गोबर की पाथियाँ बड़ी बड़ी बना के रखी होती है, वो दिख सकती है। तो इस तरह से आपको बहुत सारी चीज़ें दिख सकती है। तो मैं इसमें कुछ चीज़ें लिख देती हूँ आपकी सहूलियत के हिसाब से। जैसे यहाँ लिखोगे उत्तर, आपने सुंदर सुंदर काम करना है। मैंने क्या देखा है, ट्यूबवेल, हाँ एक चीज़ और है, आप खेत में ट्यूबवेल भी देख सकते हो जो पानी के लिए लगा है। तो खेत में आपने क्या देखा, पशु, गाय, यहाँ भैंस लिख सकती हूँ मैं, या पशु लिख दो, भैंस देखी, और क्या देखी, फसलें देखी, और क्या देखी, झोपड़ी देखी, और क्या देख सकते हो आप, ट्रैक्टर हो गया या ट्रॉली लिख दो, कुछ भी लिख सकते हो, ट्रैक्टर आदि लिख देती हूँ मैं, ठीक है। आप अपने खेत में जो देखते हो वो लिख सकते हो। इस तरह से हमारा ये पूरा हो गया। अब चलते हैं प्रश्न नंबर तीन में, क्या तुम्हारे परिवार में भी खेती का काम होता है? यदि आपके परिवार में खेती का काम होता है तो आप लिखोगे हाँ, अगर नहीं होता तो आप लिख दोगे नहीं। नहीं लिख दिया तो उसके आगे कोई जवाब नहीं देना। अगर हाँ लिखा है तो ये पूछा है यदि हाँ तो क्या-क्या उगाया जाता है। तो अब इसका जैसे मैंने उत्तर नहीं के बाद तो ख़त्म हो जाएगा, जैसे मैं लिख देती हूँ उत्तर हाँ। क्या पूछा हुआ था, क्या तुम्हारे परिवार में भी खेती का काम होता है? जैसे मेरे दादा दादी करते हैं, पापा नहीं करते लेकिन दादा दादी करते हैं। तो अब पूछा है यदि हाँ तो क्या-क्या उगाया जाता है, तो वहाँ पर क्या उगाया जाता है, सब्जियाँ उगाई जाती हैं, ठीक है, सब्जियाँ लिख दोगे। और क्या लिख सकते हो, गेहूँ, गेहूँ उगाया जाता है, गेहूँ हो गया। और क्या उगाया जाता है, गेहूँ के बाद सरसों उगाई जाती है तो सरसों हो गई।
और क्या उगा सकते हैं या उग रहा है? सब्जियों में सारी सब्जियां आ गई हैं, कुछ भी आ सकता है। नाम लिखना चाहो तो नाम लिख सकते हो। धान, धान किसको कहते हैं? चावल को, आदि। ठीक है, इसको उत्तर लिख देंगे धान आदि। इस तरह की छोटी मोटी फसलें उगाई जाती हैं। आगे है पता करो और लिखो। आपने पता करके लिखना है। पता किससे कर सकते हो आप? जो आपके घर में खेती करते हैं या फिर आपके आस पड़ोस में हैं, उनसे पता करके लिखना है। क्या लिखना है? नीचे कुछ फसलों के नाम दिए गए हैं, उनके बोने का समय पता करके लिखो। अब जैसे क्या है, सबसे पहला है कपास, फिर है चावल, फिर है बाजरा। इनके बोने का समय लिखना है। पहला है कपास। तो कपास कब बोई जाती है? अगर आप अपने आसपास में देखो तो ये मई जून गर्मी में बोई जाती है। तो हम यहाँ लिख देंगे या तो मई का पूरा महीना कभी भी बो सकते हैं या फिर जून, मई से जून दो महीने इसके लिए सबसे अच्छा होता है। अब आप ये सोचोगे मई जून क्यों? अगर कपास को आप अक्टूबर या नवंबर में बो देते हो तो वो नहीं उगेगी। उस वक्त वातावरण ऐसा होता है कि वो सड़ जाएगी। जो कपास के लिए जो वातावरण चाहिए वो मई और जून दो महीने का सबसे बढ़िया होता है उनके उगने के लिए। वो जल्दी उगता है, जल्दी बढ़ता है। ठीक है, फिर है चावल। चावल आप ध्यान से देखना कौन से महीने में उगाया जाता है। जब बारिश, इसके लिए पानी चाहिए ना, तो मई जून जुलाई ये महीने इसके लिए सही रहते हैं। तो लोग ज़्यादातर क्या करते हैं, मई जून में ही उगा देते हैं और भगवान के पानी की उम्मीद ना करके अपना ट्यूबवेल चलाकर पानी भर के कर देते हैं ताकि बाद में बारिश हो तो वो अच्छे से लगे। मई जून जुलाई तीन महीने हो गए ना ये, ठीक है, ये उगाए जाते हैं। कहीं कहीं ये बारिश का इंतज़ार करके लेट उगाए जाते हैं, ठीक है, और कहीं पर मई में ही कर दिया जाता है जिनके ट्यूबवेल वगैरह लगाओ। आगे है बाजरा। बाजरा के लिए भी कौन सा महीना अच्छा रहता है? मई जून का। तो हम यहाँ लिख देंगे मई जून, ठीक है, ये महीने इनके लिए सबसे बढ़िया होता है जिसमें ये जल्दी उगते हैं। आगे है अपने बड़ों से, बड़ों से यानी कि अपने मम्मी पापा से, दादा दादी, नाना नानी, चाचा चाची, ताया ताई जो भी हैं उनसे पता करो कि अक्टूबर नवंबर के महीनों में और कौन सी फसलें उगाई जाती हैं। ठीक है, उनके नाम लिखना है। कुछ के मैं नाम लिख देती हूँ, जैसे अक्टूबर नवंबर। अब देखना आप ध्यान से, अक्टूबर चलने वाला है, कौन सी लगाएंगे। सबसे बड़ी जो फसल है वो गेहूं की उगाई जाती है पूरे हरियाणा में। ठीक है, दूसरे नंबर पे है जो लगाया जाता है जौ।
जो होता है जो जानवरों को डालते हैं, ठीक है, चरी बोलते हैं जिसको या जो भी कहते हैं। नंबर तीन पे है, तीसरे नंबर पे है सरसों। इस मौसम में सरसों लगाई जाती है, बहुत जल्दी बढ़ती है, जिसका साग बनता है और बाद में पक जाती है तो वो तैयार हो जाती है, तो उसके बाद उसका तेल निकालते हैं। और चौथे नंबर पे आप देखना इस पे चने लगाए जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा भी बहुत कुछ है, लेकिन आप इन चार को ही याद रखना। गेहूं, जौ, सरसों, चने ये बहुत अच्छे होते हैं इस मौसम में लगाने के लिए, ठीक है। आगे है अगला प्रश्न है परिवार, चर्चा करो। इसको लिखना नहीं है आपने, चर्चा करना है, लेकिन मैं थोड़ा सा लिख के बता देती हूँ। परिवार के बड़े लोग, बड़े लोग में वही आगे जो आपसे बड़े हैं, मम्मी पापा, चाचा चाची, ताया ताई, दादा दादी, नाना नानी, मामा मामी आदि लोग खेतों में क्या क्या काम करते हैं। अब देखो जिनके खेती बाड़ी का काम है तो वो बड़े लोग क्या काम करते हैं, तो हमने देखा पहले तो क्या है, बुआई का काम होता है ना, क्या होता है, बोना, बोने का काम करते हैं, फसल बोना। फिर उसकी क्या है, जुताई भी करते हैं समय समय पर, बुआई हो गई, जुताई हो गई, ये नंबर दो डाल दो। नंबर तीन पे क्या आ जाएगा, आ, उनकी बीच बीच में जो घास लग जाती है उसकी सफाई करनी पड़ती है ना, तो उसे बोलते हैं घास वगैरह को खरपतवार, यानी कि जिसकी हमें ज़रूरत नहीं होती, जो हम नहीं लगाते और वो उग जाती है, वो खरपतवार को निकालना, ठीक है। बुजुर्ग लोग क्या करते हैं, बड़े लोग क्या करते हैं, समय समय पर जाकर खरपतवार निकालते हैं। उसके बाद और क्या करते हैं, फसल काटना, ठीक है, आदि काम करते हैं। इतना लिख दिया, नंबर चार पे लिखना है तो लिख दोगे फसल काटना। इसके अलावा भी बहुत से काम होते हैं जो बुजुर्ग लोग करते रहते हैं। अगर आपके घर में फसल उगाते हैं, खेत हैं, तो आपको तो अच्छे से पता होगा। जिनको नहीं पता है वो सिर्फ यही लिख सकते हैं, यानी कि पहले बुआई हो गया, जुताई करना, खरपतवार निकालना, आ, फसल काटना, ठीक है। उसके बाद अगला क्या है, क्या खेती से जुड़े सभी काम स्त्री व पुरुष समान रूप से करते हैं? अब आपने देखा होगा पहले का समय था तो क्या था, जो पुरुष लोग थे वो बाहर खेतों में काम करते थे, औरतें क्या करती थी, घर का काम करती थी। उसमें क्या था, चक्की, जो हाथ की चक्की होती थी, आटा पीसना, बड़ा परिवार होता था उनके लिए खाना बनाना, सबके लिए कपड़े धोना, तो इतना काम करने में उनका पूरा दिन बीत जाता था। और वो दिन में क्या है, खाना बनाकर खेत में लेके जाती थी खाना खिलाने के लिए। लेकिन आजकल मशीनें आ गई हैं तो स्त्रियाँ क्या है, घर का काम जल्दी हो जाता है, पुरुष भी घर के कामों में स्त्रियों की मदद करते हैं। तो उसके बाद स्त्रियाँ भी क्या है, वो खेती के काम में मदद करती हैं। तो सारा काम आज के ज़माने में क्या है, कुछ तो मशीनों से कम हो गया है काम, तो स्त्री पुरुष क्या है, समान रूप से काम करते हैं। ठीक है, खेतों में क्या है, समान रूप से काम करते हैं। यानी कि जो काम पहले बुआई का सिर्फ पुरुष करते थे वो स्त्रियां भी कर रही हैं, कटाई का भी कर रही हैं, खरपतवार निकालने का भी कर रही है, सिंचाई यानी कि पानी देने का भी काम कर रही है। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, जुड़े सभी काम समान रूप से हो रहे हैं, तो हम लिखेंगे उत्तर हाँ। ठीक है, मैं अपने अकॉर्डिंग उत्तर लिख रही हूँ, हाँ, क्योंकि आजकल सारे काम स्त्रियाँ और पुरुष समान रूप से कर रहे हैं, चाहे वो घर के हो चाहे बाहर हो। आगे है नई पुरानी फसलें, बड़े ही ध्यान से पढ़ने हैं, इसमें हमें पता चलेगा नए ज़माने की फसलें कौन सी है और पुरानी फसलें कौन कौन सी हैं। इस पे प्रश्न भी आ जाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ देखो, ये इसको हम कहते हैं आम भाषा में डब्बे वाला टीवी, जो आजकल बहुत कम है देखने को मिलता है, यानी कि सौ घर में से एक घर में मिलेगा। इसको हम तो बोलते थे डब्बे वाला टीवी क्योंकि ये डब्बे की तरह होता था, लेकिन आजकल जो टीवी चल गया है वो मोबाइल की तरह है, बिल्कुल प्लेन होता है जो दीवार पे टंग जाता था, और ये दीवार पे नहीं टंगता था डब्बे वाला टीवी। इसको रखने के लिए स्पेशल मेज चाहिए होती थी या कोई ऐसी चीज़ होती थी जिसके ऊपर ये टीवी पड़ा रहे। ठीक है, दूसरा इसमें रिमोट नहीं होते थे। दोनों में फ़र्क क्या है, जो आजकल के टीवी हैं उसको देखो हाथ से नहीं चलाना पड़ता, उसके चैनल बदलना है तो हमारे पास रिमोट होते हैं, हम दूर से चैनल को बदल लेते हैं। लेकिन जो पहले वाला टीवी था, यहाँ पर आप ध्यान से देख रहे हो बटन लगे हुए हैं, अगर आवाज़ कम ज़्यादा करनी है तो यहाँ जाना पड़ेगा, चैनल बदलने हैं तो यहाँ जाना पड़ेगा। तो ये हम कह सकते हैं कि डब्बे वाला टीवी था। तो यहाँ देखो एक बुजुर्ग व्यक्ति और एक छोटा लड़की है और एक छोटा लड़का है। ये सारे क्या हैं, टीवी को देख रहे हैं। इसको टेलीविज़न को छोटी फॉर्म में टीवी कहते हैं। और इसको देखोगे तो क्या है, शंकर व रीना के दादाजी। इससे हमें क्या पता चलता है, ये जो लड़का है इसका नाम क्या है, शंकर है। ठीक है, और इस लड़की का नाम क्या है, रीना है। हम यहाँ लिख भी देते हैं शंकर और इस लड़की का नाम क्या है, रीना, जो कि बड़ा ही प्यारा नाम है। ठीक है, और ये उनके क्या है, बीच में जो बैठे हैं ये उनके दादाजी हैं। ठीक है, क्या चल रहा है, <clears throat> शंकर व रीना के दादाजी टीवी पर हर रोज खेती बाड़ी का कार्यक्रम देखते हैं। अब ये देखो हम टीवी पर क्या देखते हैं, जो हमें अच्छा लगे या हमारे ज़रूरत के अनुसार हो। अब बच्चे क्या हैं, अपनी ज़रूरत के अनुसार या तो कार्टून की फिल्म देखते हैं या कोई पढ़ाई से रिलेटेड कार्यक्रम। बुजुर्ग हैं, अब जैसे आजकल के ज़माने के मम्मी पापा हैं वो क्या है, खबरें देखेंगे या कुछ ऐसी। तो ये दादाजी हैं, इनका खेत है, तो ये अपने से जुड़ी हुई चीज़ देख रहे हैं। क्या देख रहे हैं, खेती बाड़ी का कार्यक्रम। क्यों देख रहे हैं, क्योंकि उसमें जो महत्वपूर्ण जानकारी दी जाएगी उससे वह अपने खेत पर लागू करेंगे और उसका फ़ायदा उठाएंगे। एक दिन जब दादाजी टीवी देख रहे थे तो वे दोनों दौड़ते हुए आए और बोले, दादाजी आओ बाहर घूमने चलते हैं। ये देखो, ये दोनों दौड़ते हुए एक दिन आए और अपने दादाजी को कह रहे थे, ये टीवी देख रहे थे, कहते हैं दादाजी आओ बाहर घूमने चलते हैं। देखो बच्चों को तो घूमने में मज़ा आता है ना, तो वो मम्मी पापा तो बिजी होते हैं, तो किन के साथ जाते हैं, वो दादा दादी के साथ जाते हैं, पार्क में चले गए, वहाँ खेलना, बहुत मज़ा करते हैं। आइए अब हम पेज नंबर अट्ठावन पर चलते हैं और देखते हैं आगे क्या हुआ। दादाजी बोले, ये देखो जो दादाजी बैठे थे वो बोले, क्या बोले, बच्चों थोड़ी देर रुको, यानी कि थोड़ी सी देर रुक जाओ, ठहर जाओ, टीवी पर खेती से जुड़ी काम की बातें बताई जा रही हैं। दादाजी कह रहे हैं कि टीवी पर बहुत ज़रूरी बातें बता रहे हैं और किसके बारे में, खेती से जुड़ी हुई, जो मुझे काम आएगी, इसलिए थोड़ी देर रुक जाओ। तो उसके बाद क्या रुकना था, तो दोनों बच्चे जो शंकर और रीना थे भी बैठकर टीवी देखने लगे। वो भी देखने लगे कि मेरे दादाजी क्या देख रहे हैं, ऐसी क्या ज़रूरी बात है, हम भी तो देखें, ठीक है, ताकि उन्हें भी पता चले। आगे क्या है, किसान, किसान कौन होता है, जो खेती करता है। किसान टीवी पर बता रहे थे, पहले खेती का सारा काम हाथों से होता था। सारा काम कौन सा, यानी कि खेतों की जो खुदाई करते थे ना, जिसको हम जोताई कहते हैं, तो वो ये देखो यहाँ पर बैल होते थे उनके पास और इंसान पीछे डंडा लेकर, ये एक फावड़ा सा लगा होता था, उससे खुदाई करते थे, इसी से बीज डालते थे। सिंचाई करनी होती थी तो वो भी पानी मशीनें नहीं थी, और कटाई करनी है तो वो भी हाथों से, यानी कि बुआई से लेकर फसल तैयार होने तक का सारा काम हाथों से होता था। अब ये सोचो, जब हाथों से होता था तो बहुत कम काम कर पाते थे, ज़्यादा लोग लगते थे, लेकिन उसका जो फल निकलता था वो कम निकलता था। बीज बोने और सिंचाई, सिंचाई होता है फसलों में पानी देना, के लिए वे हल और बैलों का प्रयोग करते थे, जैसे कि मैंने पहले ही बता दिया आपको। सिंचाई के साधन अधिक नहीं थे, ठीक है, इसलिए किसान, अब क्या था, सिंचाई के क्या साधन होते थे पहले, बहुत कम थे, लिमिटेड थे, लेकिन आजकल तो सिंचाई देखो हर खेत में ट्यूबवेल लग गया है, पानी पानी हो गया है, और ये कुएं खुदे हुए हैं, जो वाटर वर्क्स है उसकी सप्लाई आ रही है, सबमर्सिबल लग गए हैं हर घर में, तो उससे क्या है, पानी पानी हो गया है और उससे हाथ से नहीं चलाना पड़ता, सिर्फ बिजली से चलता है, तो बहुत ज़्यादा पानी निकल आता है। तो अब ये देखो, पहले क्या है, सिंचाई के साधन कम थे, इसलिए किसान अधिकतर कौन सी फसल उगाते थे? चना, बाजरा, ज्वार आदि फसलें बोते थे। क्यों बोते थे? क्योंकि चने में भी कम पानी चाहिए। देखो चना राजस्थान में ज़्यादा होता है, बाजरे के लिए भी कम चाहिए, बाजरा भी राजस्थान का है, ज्वार, इनको कम पानी चाहिए होता था, तो ये फसलें बोते थे और इसी को खाते थे। ठीक है, इन फसलों को कम पानी की ज़रूरत होती है। अब ये क्या है, ये पुराने ज़माने की हमारी फसलें हैं, चना, बाजरा, ज्वार, और इनको क्यों लगाते थे कोई आपसे पूछे तो आप कहोगे इन फसलों को पानी की कम ज़रूरत होती है। लेकिन अब देखो क्या हुआ, आजकल सब काम मशीनों से होता है। सब काम मतलब आ, खेतों की जो खुदाई है मशीन से होता है, बीज लगाने का काम मशीनों से होता है। सिर्फ उसको आगे ट्रैक्टर या ट्राली को चलाने वाला होता है, पीछे मशीन लगी होती है, बीज डाल देते हैं, वो अपने आप खेतों में लाइन से डलते जाते हैं। फिर उसके बाद में क्या है, उसकी जब कटाई करनी है वो भी मशीनों से होता है। जिसको पहले करने में पाँच पाँच छः छः दिन लग जाते थे, दस दस बंदे लगते थे, आजकल वो क्या है, दो घंटे में काम हो जाता है। ठीक है, तो ये क्या है, आजकल सब काम मशीनों से होता है, इसलिए कम मेहनत में काम जल्दी हो जाता है। यानी कि सिर्फ वो ट्रैक्टर या ट्राली को चलाने के लिए एक बंदा चाहिए, पीछे सारा कुछ डाल के वो चला देते हैं, तो उससे काम जल्दी हो जाता है। और पहले यही काम करने को क्या है, दस बंदे लगते थे और दिन भी ज़्यादा लग जाते थे, अब बहुत कम समय लगता है। शंकर को भी यह बात अच्छी लग रही थी। अब देखो वो दोनों बच्चे बैठे थे ना, रीना और शंकर, तो शंकर को भी ये बात सुनने में मज़ा आ रही थी। तभी उसे अध्यापिका की सुनाई हुई कविता याद आई। ठीक है, जैसे वो स्कूल जाते हैं, स्कूल में टीचर आप लोगों को सुनाते हैं या आप कहीं से पढ़ते हो, तो उसके दिमाग में एक बात याद आ गई कि मेरी टीचर ने भी मुझे एक कविता सुनाई थी, और वो किस पे थी, किसान पे। वह बोला, दादाजी पहले मेरी कविता सुनो, कल स्कूल में हमारी अध्यापिका ने सुनाई थी, और जो उसको याद होगी। देखो कितनी अच्छी बात है। दादाजी ने टीवी बंद किया और बोले अच्छा सुनाओ। तो आप भी क्या है, जो छोटी मोटी कविता होती है उसे याद किया करो, जो बहुत अच्छी होती हैं, सुनने में या सुनाने में अच्छा लगे, जब भी कोई प्रोग्राम आए सुनाओ। तो अब शंकर सुनाता है, क्या सुनाता है, चलिए ध्यान से सुनते हैं। नहीं हुआ है अभी सवेरा, पूरब की लाली पहचान, चिड़ियों के जगने से पहले खाट छोड़ उठ गया किसान। चलिए अब इसका मतलब भी समझते हैं।
शंकर कह रहा है कि अभी सुबह नहीं हुई है। सुबह कब होती है? जब सूरज निकल आ जाता है, पूरी रोशनी हो जाती है। लेकिन वो कह रहा है कि अभी सुबह नहीं हुई है, उससे पहले का समय है। पूरब की लाली पहचान, जब सूरज निकलने वाला होता है ना तो सूरज बड़ा लाल होता है। इसी तरह अस्त होता है तब भी लालिमा होती है। तो लेकिन जब सुबह आ, मतलब पूरी रोशनी नहीं होती, सूरज निकलने वाला होता है, तो आसमान में क्या है, लालिमा, लाल रंग छाया होता है। चिड़ियों के जगने से पहले, अब चिड़िया कब जगती है? जब सूरज की रोशनी बिखर जाती है, वो लाल से सफ़ेद हो रही होती है, तब उड़ती है। लेकिन यहाँ देखो किसान के बारे में क्या गया है, खाट, खाट होती है चारपाई, जिसको आजकल बेड बोलते हैं, वो मंजा बोलते थे या चारपाई, उसको छोड़ उठ गया किसान। लेकिन किसान ऐसा है जो सूरज निकलने से पहले, अभी उसकी लालिमा लाल रंग ही है, चिड़िया भी नहीं जागी है, लेकिन किसान उठ गया है, ठीक है। और किसान उठकर क्या कर रहा है, ये देखो अपने खेतों में चला गया है और खेतों में हल से जुताई कर रहा है, ठीक है, अपने खेतों में काम करने लग गया है सूरज के उगने से पहले। अब उसके बाद देखो दूसरा पैरा क्या है, गरम गरम लू चलती सन सन, यानी कि जो लू चलती है ना गर्मियों में, जून मई जून में, तो उसमें जब आप ध्यान से सुन रहे होंगे गर्म हवाएं चलती है तो वो सन सन की आवाज़ आती है। धरती जलती तवे समान, उस वक्त आप 12 बजे, 1 बजे, 2 बजे नंगे पैर आप ज़मीन पर नहीं चलते चल सकते, वो इतना गर्म होता है जैसे तवा गर्म हो रोटी बनाने के लिए। फिर भी करता काम खेत पर, लेकिन जो किसान है ना वो इतनी गर्मी में इतनी लू चल रही होती है उस वक्त भी खेत में काम करता है, बिना किए आराम किसान। किसान ज़्यादा आराम नहीं करता, अपने ज़रूरत के अनुसार शरीर को थोड़ा सा आराम देकर और काम पर लग जाता है। और यहाँ थोड़ी सी हम तस्वीर को देखेंगे, ये देखो किसान की फसल तैयार है तो वो सनसनाती लू में भी अपनी ये कटाई का औजार लेकर फसल पककर तैयार हो गई है तो इसको काट रहा है, गेहूं की बालियां लग रही है तो इसको काट रहा है, काम में लगा हुआ है। अब तीसरा पैरा देखो, है किसान को चैन नहीं, चैन होता है आराम, यानी कि किसान को आराम कहाँ, करता रहता हरदा हरदम काम, वह हमेशा, हरदम होता है हमेशा काम में लगा रहता है, कोई ना कोई काम लगा रहता है। सोचा नहीं कभी भी उसने घर पर रह करना आराम, उस वह मन में कभी नहीं सोचता कि आज मैं घर में रहूँगा और आराम करूँगा। अगर उसकी तबीयत भी ख़राब हो जाती है ना तो वो उस दिन भी खेत में जाता है और वहाँ जाके खुश होता है। रोज़ जितना काम तो नहीं करता लेकिन थोड़ा बहुत काम ज़रूर करता है। ले यानी कि ऐसे नहीं है कि वो घर में बैठ गया और मंजी पे सारा दिन सोकर आराम कर रहा है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ देखो वो बुआई से लेकर कटाई भी कर रहा है और उसके बाद जब उसकी फसल तैयार हो गई है तो वो उसको ट्रैक्टर या ट्राली जो भी उसके पास साधन है, चाहे बैलगाड़ी है या कुछ भी है, तो उस पे डालकर वो उसको बेचने के लिए जाता है, क्योंकि जब उसको बिकेगा तभी पैसे आएंगे, तभी अगली बार फसल वो फसल के लिए बीज ले सकता है और खाद ले सकता है और उगाएगा, ठीक है। इस प्रकार दादाजी बोले, क्या बोले, यह तो बहुत ही अच्छी कविता है शंकर। तो आप लोगों को भी अच्छी लगी होगी ना कविता। इसमें एक चीज़ और ध्यान रखनी है, जो ये अक्टूबर और नवंबर यानी कि दिवाली के पास के महीने होते हैं ना, उसमें जो बोई जाती है ना फसलें, उसको बोलते हैं रबी की फसल। आपने याद रखना है, दिवाली रबी। दिवाली कब आती है? अक्टूबर नवंबर में। और इस समय क्या बोया जाता है? गेहूं और चना, ठीक है, ये मेन चीज़ है, मेन अनाज है। उसके बाद दूसरा मौसम क्या आता है? जून जुलाई, जो गर्मी का मौसम होता है, उसमें बोई जाने वाली फसल को क्या कहते हैं? खरीफ की फसल, ठीक है। इसमें कौन सी हम पोते हैं, बोते हैं फसल को? बाजरा हो गया, कपास हो गया, ठीक है, ये फसल होती है। तो आपने ये याद रखना है, अक्टूबर नवंबर में जो बोई जाती है उसे रबी कहते हैं, जून जुलाई में उसको खरीफ की फसल कहते हैं। और अक्टूबर नवंबर में कौन सी बोई जाती है? गेहूं, चना, और जून जुलाई में कपास हो गया और बाजरा हो गया, ठीक है। अब चलते हैं हम पेज नंबर उनसठ पे, अट्ठावन का काम पूरा हो गया है। चलिए देखते हैं क्या दिया हुआ है। यदि तुम्हें भी किसान से जुड़ी कोई कविता याद है तो उसे कक्षा में सुनाओ। तो ये काम बच्चों आपने लिखने का नहीं है, अपने मनोरंजन का है। अगर आप भी चाहते हो कोई चीज़ को याद करना, आप भी कोई ऐसी सी, अच्छी सी कविता याद करो और उसे कक्षा में सुनाओ, ठीक है। इसके लिए मैं अलग से आ, कविता कोशिश करूंगी आपके लिए छोटी सी सुंदर सी डाल दूं ताकि आप कर सके, ठीक है। उसके बाद है पता करो, अपने दादा दादी अथवा बड़ों से पता करके लिखो कि उनके समय में, ठीक है, खेतों में क्या काम हुआ करते थे। आप अपने दादा दादी से बात करना या चाचा चाची, नाना नानी जो भी खेती बाड़ी करते हैं, उनके समय में क्या क्या काम हुआ करता था, कहाँ पर, खेतों में। तो वही खेतों में तो देखना वही काम होते थे, क्या थे, आ, फसलों की बुआई होगी, कटाई होगी, और क्या है, ठीक है। और ये किससे करते थे? वो हाथों से करते थे। तो हम यहाँ लिख देंगे, क्या क्या लिख देंगे, इसका उत्तर करके लिख देना। नंबर एक बुआई, नंबर दो लिख दो, कोमा लगाने की जरूरत नहीं है, कटाई, सिंचाई, कटाई से पहले सिंचाई भी आ जाएगा, ठीक है। जो सारे काम क्या होते थे, हाथों से होते थे, सिंचाई।
ठीक है, ये सारे काम हाथों से होते थे। अगला है, ऐसी कौन सी फसलें हैं जो पहले अधिक उगाई जाती थी लेकिन अब कम उगाई जाती है? हमने पाठ में पढ़ा हुआ था ना, नई फसलें पुरानी फसलें। तो पहले कौन सी उगाई जाती थी? पहले अधिक उगाई जाती थी लेकिन अब कम उगाई जाती है। तो क्या आ जाएगा हमारा? बाजरा आ जाएगा। उत्तर यहाँ लिखोगे, यहाँ मैं लिख देती हूँ उत्तर। वो फसलें कौन सी आएगी? क्योंकि पहले क्या थे, सिंचाई के पानी के साधन नहीं थे ना, तो ऐसी फसलें उगाते थे जिनमें पानी की कम ज़रूरत पड़े, हमने पढ़ा था ना। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? बाजरा। कुछ फसलों के नाम लिख देंगे ना हम। नंबर दो क्या आ जाएगा? ज्वार आ जाएगा। नंबर तीन क्या आ गया? चना। ठीक है, ये आ गया। लेकिन अब क्या है, इनकी जगह पर क्या है, ज़्यादातर क्या है, अब बाजरा कोई नहीं खा रहा है, पानी के साधन हो गए हैं गेहूं। इनकी जगह किसने ले ली है? गेहूं। पहले बाजरा, ज्वार, चने, इनकी रोटियां बनती थी और खाते थे, लेकिन अब इनका स्थान किसने ले लिया है? गेहूं ने ले लिया है, क्योंकि अब पानी की कमी नहीं रही है, पानी के लिए बहुत सारे साधन हो गए हैं, हमने पाठ में भी पढ़ा ना। अब आगे है छांटो और लिखो। हमें क्या है, दी गई फसलों को तालिका के अनुसार छांट कर लिखो। यहाँ देखो हमें फसलों के नाम दिए गए हैं बॉक्स में, और यहाँ पर दो तालिका दी गई है, एक तो है अक्टूबर नवंबर में बोई जाने वाली फसल और एक है जून जुलाई में। तो इनमें से जो जो फसलें इधर बोई जाती है वो यहाँ लिखेंगे, जून जुलाई में बोई जाती है इधर। चलिए एक एक करके करते हैं। सबसे पहले है सरसों। यहाँ आप देख रहे हो सरसों। सरसों कब उगाई जाती है? अक्टूबर नवंबर में। तो यहाँ हम लिख देंगे सरसों। आप भी साथ साथ मेरे लिखेंगे, सरसों होगी। ठीक है, दूसरी फसल देखो गेहूं। गेहूं कब उगाया जाता है? ये भी सरसों के साथ ही लगता है ना उसी टाइम में, तो यहाँ लिख देंगे हम गेहूं। अक्टूबर नवंबर में ही आएगा ना गेहूं। ठीक है, उसके बाद क्या है, जौ। जौ भी इसी में लगता है ना, अक्टूबर नवंबर में हमने पढ़ा है, तो यहाँ आ जाएगा जौ। ठीक है, उसके बाद क्या है, चना। तो चना भी इसी में लगता है, तो हम यहाँ लिख देंगे चना, यहाँ ही लिख देते हैं हम। चना के बाद देखो क्या है, मक्का। अब मक्का किसमें कब लगता है? मक्का ये जो दिख रही है ये नवंबर अक्टूबर में नहीं लगता है, तो इसको हम क्या लगाएंगे, जून जुलाई में। पहले मैं इसको थोड़ा सा ये लिखा गया है, चलिए कोई बात नहीं। जून जुलाई में क्या आ जाएगा, मक्का। यहाँ लिख देती हूँ मक्का।
ठीक है, अगला क्या है? मक्के के बाद हमारा क्या है? बाजरा। यहाँ पर आपको दिख भी रहा होगा मक्का, मक्का के बाद बाजरा। बाजरा कब लगता है? ये भी हमारा जून जुलाई में लगता है, गर्मी में लगता है ना, हमने वहाँ पीछे पाठ में पढ़ा भी है। यहाँ लिख देंगे बाजरा। अगला है ज्वार। ठीक है, तो ज्वार कब लगता है? ये भी गर्मी में लगता है, तो चलिए हम इसको भी लिख देते हैं, इसी में लिख देते हैं ज्वार। ठीक है, ज्वार के बाद क्या है? गन्ना। गन्ना कब लगता है? ये भी जून जुलाई में लगता है। ठीक है, तो इसको भी हम यहीं लिख देंगे गन्ना। गन्ना के बाद अगली फसल क्या है? कपास। कपास कब लगती है? ये भी गर्मी में लगती है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे कपास। उसके बाद अगली फसल क्या है? धान। धान कब लगती है या कब लगता है? ये भी क्या है? बारिश के मौसम में लगती है। बारिश का मौसम कब होता है? जून जुलाई इसमें होता है ना, तो ये हम यहाँ पर लिख देंगे धान, जिसको हम चावल कहते हैं, ये इसी में आ गया है। आखिरी फसल क्या है? सूरजमुखी। अब ये सूरजमुखी का बहुत कम लगाई जाती है, तो इसको आपने ध्यान रखना है कब लगता है, ये अक्टूबर नवंबर के महीने में लगता है, तो हम इसको यहाँ लिख देंगे सूरजमुखी। सूरजमुखी इसका नाम क्यों है? क्योंकि ये जब लगता है ना, तो इसको ध्यान से देखना, इसका बहुत ही अच्छा ऐसे बड़ा सा पीले रंग का फूल होता है, उसके अंदर काले रंग के बीज होते हैं और ये बहुत बड़ा फूल होता है। अगर आप हाथ में एक फूल लोगे तो ऐसा लगता है गुलदस्ता ले लिया हो। और इसका नाम सूरजमुखी इसलिए है, ये दो शब्दों से बना है, सूरज और मुखी, यानी कि इसका मुंह हमेशा सूरज की ओर रहता है। ठीक है, जहाँ जहाँ सूरज रहेगा ना, जिस तरफ सूरज जाएगा उधर ही इसका मुंह रहता है, इसलिए इसका नाम सूरजमुखी है। कभी आपको देखने को मिले तो बड़ा ही ध्यान से देखना, बहुत अच्छा फूल होता है इसका। ठीक है, इस तरह से हमारा काम पूरा हो गया। मैं आपको एक बार फिर से बता देती हूँ, हमारे अक्टूबर नवंबर में बोई जाने वाली आगी सरसों, गेहूँ, जौ, चना, सूरजमुखी। और जून जुलाई में क्या है? मक्का, बाजरा, ज्वार, गन्ना, कपास, धान। ठीक है, उसके बाद आगे है अगला प्रश्न समझ लो या एक्टिविटी है, मिलान करो, यानी कि मिलान का मतलब क्या है? मैच करना है। अब यहाँ पर देखो फसलों के नाम हैं पांच, ज्वार, गेहूं, सरसों, चना, गन्ना। और यहाँ पर कुछ चीज़ें दी गई हैं, कुछ इनका नाम नहीं दे सकती मैं, जैसे तेल, तो आपने देखना है इनमें से तेल किसका निकलता है। ठीक है, तो हम पहले एक एक करते हैं। जैसे पहले ज्वार है, ज्वार क्या है?
एक चारा है ना, जरी जिसको बोलते हैं, चरी या जरी जो भी है, पंजाबी में बोलते हैं या जो भी भाषा में, देसी भाषा में। तो ये क्या है, ज्वार को इंसान नहीं खाते, जानवर खाते हैं, जानवर को दिया जाता है। तो ये क्या है, चारा है। जानवर को हम क्या देते हैं, चारा देते हैं, ठीक है। तो हम इसको किससे मैच कर देंगे, आपने ऐसे लगाना है और उसके बाद यहाँ भी एरो लगानी है और यहाँ भी एरो, यानी कि तीर का निशान लगाना है, ठीक है, सुंदर ढंग से। अब दूसरे नंबर पे देखो गेहूं। गेहूं क्या है, इंसान खाते हैं तो क्या है, अनाज है। तो हम इसको इससे मैच कर देंगे। चलिए मैच करते हैं गेहूं को अनाज के साथ। आपने सफाई से करना है और ये तीर के निशान ज़रूर लगाना है दोनों तरफ, ठीक है। यानी कि हमने ये इससे मैच कर दिया। उसके बाद क्या है, सरसों। अब सरसों क्या है, तेल। तेल को देखो, सरसों से तेल निकलता है। हाँ, हम अपनी सब्जी में, दाल में, हर चीज़ में जो तड़का लगाते हैं सरसों के तेल में लगाते हैं, पूड़ियाँ वगैरह या कुछ तलना है बनाते हैं तो इससे तेल निकलता है जिसका भरपूर प्रयोग होता है। तो हम सरसों को तेल से मैच कर देंगे। चलिए कर देते हैं, ये हम सरसों को तेल से मैच कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद अगला है चना। अब देखो चना, चना क्या है, देखो गुड़ तो है नहीं, ये दाल, चने की क्या है, दाल खाई है सबने, तो हम क्या करेंगे, इसको चने को दाल के साथ मैच कर देंगे, ठीक है। यहाँ सुंदर सा लगा देंगे। उसके बाद अगला देखेंगे क्या है, गन्ना। अब देखो गन्ना क्या है, खाया होगा आपने, गन्ने का रस हम पीते हैं या गन्ने को मुंह से तोड़ तोड़ के खाते हैं तो क्या है, मीठा निकलता है। तो गन्ने के रस से चीनी भी बनती है, गुड़ भी। तो यहाँ क्या लिखा हुआ है, गुड़, तो हम इसको इससे मैच करेंगे। चलिए हम मैच कर देते हैं, अच्छे से मैच करना है आपने। अब चलिए एक बार इसको रिवाइज कर लेते हैं हम। क्या है, ज्वार क्या है, चारा है जो जानवरों को दिया जाता है, ठीक है। गेहूं क्या है, अनाज है। सरसों क्या है, तेल निकलता है। चना एक दाल है। गन्ने से क्या है, गुड़ बनता है। तो ये हमारी पेज नंबर उनसठ की एक्टिविटी पूरी हो जाती है। अब चलते हैं हम नक्शे की ओर, ध्यान से देखेंगे और समझेंगे क्या है, कौन सी फसलें कहाँ कहाँ। अब यहाँ एक आपके पेज पर साइडों में देखो, यहाँ देखो खेत का सीन है, यहाँ किसान दिखा रखा है, ये फसल उगी हुई है, ये ट्रैक्टर से। हर जगह आपको पेज पर यही मिलेगा, बड़ा ही प्यारा पिक्चर लगाई हुई है। चलिए हम पेज नंबर साठ का काम करते हैं। कौन सी फसलें कहाँ कहाँ, हरियाणा का मानचित्र। अब आप ये नक्शा देखोगे, मानचित्र देखोगे, ये पूरा हरियाणा का है। हरियाणा में जितने ज़िले हैं, चलिए हम एक एक देखते हैं ताकि आपको समझ आए। ये क्या है, पंचकुला, अंबाला, यमुनानगर। अब आप जहाँ के भी हो उसको ध्यान से देखना। ये है कुरुक्षेत्र, करनाल, कैथल, जींद, पानीपत, सोनीपत, रोहतक, भिवानी, हिसार, फतेहाबाद, यहाँ सिरसा है, झज्जर, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, गुड़गांव, फरीदाबाद, पलवल, मेवात, ठीक है। अब ये देखो, यहाँ ये दिल्ली का एरिया लग रहा है, यहाँ ये उत्तर प्रदेश का, ये हिमाचल प्रदेश का, ये पंजाब का, ठीक है, और यहाँ ये राजस्थान, ये बीच में घिरा हुआ है। अब यहाँ पर देखो कुछ चीज़ दी हुई है, यहाँ लिखा हुआ है कपास। कपास देखो ऐसे कपास जिससे रुई निकलती है ना, रुई आपने देखी होगी, तो उसका पौधा ऐसा होता है, रुई जब खुल जाती है ना तो वो ऐसे दिखती है। तो ये जहाँ जहाँ लगा हुआ है ना वहाँ कपास है। अब देखो कुछ बताती हूँ मैं आपको, यहाँ देखो सिरसा में लगा हुआ है, यहाँ कपास हो रही है, फतेहाबाद में कपास दिख रही है, हिसार में कपास दिख रही है, कैथल में दिख रही है, भिवानी में दिख रही है। तो ये इस इस जगह पर कपास हो रही है, बाकी जगह नहीं दिख रही है। दूसरा क्या है, ये देखो गेहूं, गेहूं की बालियां देखो बिल्कुल छोटी, और ये चावल, चावल देखो कैसे है, चावल की थोड़ी सी लंबी गई है, गेहूं की छोटी है और बाजरे की मोटी। तो अब यहाँ देखो कहाँ कहाँ हो रहा है, ये देखो ये किस चीज़ की बालियां लग रही है हमें, ये किस चीज़ की लग रही है, गेहूं की। ये किस चीज़ की है, चावल की। ये हिसार में क्या है, ये यहाँ पर गेहूं भी है, चावल भी है और बाजरा, तीनों चीज़ है। इसी तरह आपने और देखना है, यहाँ देखो यहाँ पर क्या है, बाजरा भी है और गेहूं भी है। ये बाजरा ये रहा भिवानी में भी है, ये कपास हमने बताया था, महेंद्रगढ़ में भी है बाजरा। बाजरा आप देखोगे तो आपको दिखेगा यहाँ भूरा रंग है ना, तो ये देखो भूरे रंग वाला बाजरा है, ठीक है। गेहूं का सुनहरी रंग है, सुनहरी रंग वाला है, ठीक है। और चावल का देखो, चावल का मैं अभी दिखाती हूँ थोड़ी सी पहचान। चावल की जो ये डंडियाँ हैं ना वो ऐसे भिड़ी हुई आ रही है, गेहूं की खिली हुई आ रही है। गेहूं की देखो ये गोल्डन सी आ रही है ना सुनहरी, और लेकिन चावल की ये ऐसे आ रही है, ये पहचान है। और जो बाजरा है उसकी तो मोटी काली सी आपको दिख रही है, झज्जर में भी है, गुड़गांव में भी है, यहाँ भी है बाजरा, ये रहा बाजरा, ये रहा, ठीक है। इस तरह आप सारी जगह देख लोगे कहाँ पर क्या उग रहा है। उसके बाद इस नक्शे को देखकर कुछ प्रश्न दिए गए हैं, देखो मानचित्र को देखो और लिखो। क्या लिखना है, उन दो दो जिलों के नाम। वैसे तो हमने देखा कुछ चीज़ें बहुत सी जगह पर हैं, लेकिन सिर्फ दो दो जिलों के नाम लिखने हैं जहां दी गई फसलें मुख्य रूप से उगाई जाती है। अब देखो सबसे पहला है गेहूं। गेहूं की मैंने क्या सुनहरी रंग की बालियां हैं ना, तो उस बालियों को हमने देखना है। तो चलिए देखते हैं। देखो गेहूं की बालियां मैं दिखाती हूँ, यहाँ चलते हैं। ये देखो अम्बाला में दिख रही है बालियाँ, कुरुक्षेत्रा में दिख रही है, करनाल में दिख रही है, कैथल में दिख रही है, जींद में भी दिख रही है, सोनीपत में भी है, और उसके बाद ये यमुनानगर में भी है, ठीक है, पंचकुला में नहीं है। तो हम इनमें से कोई भी दो जगह का नाम लिख सकते हैं। जैसे मैं दो जगह लिख देती हूँ, अम्बाला और कुरुक्षेत्र, ठीक है, आप कोई भी लिख सकते हो। यहाँ मैं लिख देती हूँ अम्बाला, कुरुक्षेत्र।
ठीक है, उसके बाद है चावल। चावल देखना है हमें कहाँ कहाँ हो रहा है। चावल का देखो मैंने ये बताया है, पतली सी बारीक सी जो सुनहरे रंग की नहीं है। अब चावल को हम देखते हैं, यहाँ से देखो चावल कहाँ दिख रहा है। एक तो ये देखो यहाँ दिख रहा है हिसार में, ठीक है, चावल यहाँ दिख रहे हैं जींद में, उसके बाद कैथल में, कैथल के बाद और आगे करती हूँ मैं, ये देखो यहाँ पर देखो करनाल, कुरुक्षेत्र, अंबाला, ठीक है, ये सोनीपत, पानीपत, ठीक है, इन सब चीज़ों पे दिख रहा है। तो हम चावल की कोई भी दो जगह लिख देंगे। मैं लिख देती हूँ हिसार, हिसार में भी हो रहा है ना, आप कोई भी दो जगह करेंगे, करनाल, ठीक है। उसके बाद अगला देखो कपास। अब कपास देखो हमने देखा था ना यहाँ पर सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, भिवानी, ठीक है, तो हम दो लिख देंगे, सिरसा और फतेहाबाद लिख देते हैं। आप कोई भी लिख सकते हो, सिरसा, फतेहाबाद, आप कोई भी लिख दोगे आपका गलत नहीं होगा, बस वहाँ उगनी चाहिए। आगे है बाजरा। अब बाजरा हमने यहाँ देखा था, ये देखो यहीं पे दिख रहा है आपको बाजरा, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, गुड़गांव, झज्जर, ये काले से दिख रहे हैं, भिवानी, हिसार। तो हम कोई भी दो लिख देंगे। यहाँ हम लिख देते हैं महेंद्रगढ़ ही लिख देते हैं हम पहला, महेंद्रगढ़, ठीक है, भिवानी, भिवानी भी हमने देखा है ना, है, ये हो गया। तो इस तरह से हमारा क्या है, ये नक्शे वाला काम भी पूरा हो जाता है, पेज नंबर साठ। अब चलते हैं पेज नंबर इकसठ पर। देखो कुछ प्रश्न दिए गए हैं, क्या है ध्यान से देखो। आओ ये भी करें। अपने आसपास, आसपास मतलब जहां आप रहते हो, उगाई जाने वाली फसलों के नाम व उनके बोने तथा काटने का समय पता करो और अपनी कॉपी में लिखो। अब देखो गेहूं हमने देखा सब जगह हो रहा है, तो मैं आपकी सहूलियत के लिए कुछ एक लिख देती हूँ। यहाँ आप कॉलम बना लेंगे, यहाँ लिख देंगे फसल का नाम, यहाँ लिख देंगे फसल का नाम, तीन कॉलम ने बना देंगे फसल का नाम, और यहाँ लिख देंगे बोने का समय, बोने का समय, और यहाँ लिख देंगे काटने का, ठीक है। आप पूरा लिख लेना, बोने का समय और यहाँ लिख देना काटने का समय। अब चलिए करते हैं ताकि मैं आपको बता सकूँ कुछ कुछ। पहली फसल जो है आपकी, मैं रंग बदल लूँ पहले। पहली फसल क्या है, नंबर एक पे क्या है, गेहूँ। गेहूँ सब जगह उगती है ना, ठीक है। इसके बोने का समय क्या है, अक्टूबर नवंबर का महीना है। यहाँ लिख देंगे अक्टूबर नवंबर, अक्टूबर से नवंबर दो महीने हैं। और काटने का समय क्या है, अप्रैल का महीना, अप्रैल के महीने में काटा जाता है, तो यहाँ लिख देती हूँ मैं अप्रैल, ठीक है। ये अप्रैल है, यहाँ कर लेती हूँ ताकि मैं इसे लिख सकूँ, अप्रैल, ठीक है। अब आपको दिखेगा। दूसरी जो फसल है, दूसरे नंबर की जो फसल है जो सारे लगाते हैं, चावल होता है जिसको हम धान कहते हैं। तो ये कब लगता है, जून जुलाई में लगता है, जून और जुलाई दो महीने में लगता है ना, ठीक है। उसके बाद, और ये काटा कब जाता है, सितंबर में, जब गेहूं बोनी होती है ना तब कटता है, सितंबर और अक्टूबर में, सितंबर अक्टूबर नवंबर, सितंबर से सितंबर से सितंबर हो गया, अक्टूबर हो गया और नवंबर, ये तीन महीनों में ये कटती है, ठीक है। ये एक आइडिया के लिए बता रही हूँ। तीसरा आपका क्या है, चना लिख दोगे, इस पे मैं करके बता रही हूँ, थोड़ा रंग चेंज कर देती हूँ। तीसरा क्या है, चना। ये कब लगाया जाता है, चना जो है वो अक्टूबर नवंबर में यही लगता है, अक्टूबर नवंबर दो महीनों में लगता है ना ये, नवंबर। और ये काटा कब जाता है, ये कटता है आपका अप्रैल में, यहाँ लिख देती हूँ मैं अप्रैल, ठीक है। तीन हो गए आपके। चौथा एक और बता देती हूँ आपको, सरसों। चौथे नंबर पे आ गया सरसों। ये भी आपकी कब लगती है, सेम अक्टूबर नवंबर, मैंने ऐसे लगा दिया, आप समझ जाना, ठीक है। और कटती कब है ये सरसों जो है वो अक्टूबर नवंबर में लगती है और अप्रैल में ही कटती है, ये सेम आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर यही आ जाएगा अप्रैल इसका भी और इसका भी, ठीक है। मैं बोल के बता देती हूँ। फसल मैंने चार बता दी है। गेहूँ जो अक्टूबर नवंबर में लगती है, अप्रैल में कटती है। धान जो है जिसको चावल बोलते हैं, धान ये जून जुलाई में लगता है, सितंबर अक्टूबर नवंबर में काटा जाता है। चना और सरसों जो है अक्टूबर नवंबर में लगता है और अप्रैल के महीने में काटा जाता है, ठीक है। अब उसके बाद क्या है, देखो बड़ों से पूछकर, बड़े कौन से हैं आपके, दादा दादी, नाना नानी, चाचा ताया ताई, मामा मामी जो भी हैं, उनसे पूछकर अपने राज्य को दो की दो नई और पुरानी फसलों के नाम लिखो। दो नई फसलें लिखनी है, दो पुरानी, ठीक है। तो हमारी नई फसलें कौन सी हैं? नई फसलें आजकल आप देख रहे होंगे क्या है, सूरजमुखी। इसका उत्तर मैं बता देती हूँ आपको, बड़ा कर दूँ ताकि आपको पता चले। दो नई फसल है ना, यहाँ पर आई है तो यहाँ लिख देती हूँ नई क्या है, नंबर एक सूरजमुखी, ठीक है, और नंबर दो क्या है, मशरूम। मशरूम आपने खाई है ना, खुम्बी सी होती है। और दो पुरानी फसलों के नाम लिखो। पुरानी फसलें क्या हैं हमारी, गेहूं होगी, यहाँ लिख देती हूँ गेहूं, और नंबर दो पे क्या है, कपास। ये हमारी पुरानी फसलें हैं, ठीक है। दोबारा से बता देती हूँ मैं आपको, नई फसलें क्या है, सूरजमुखी, मशरूम। मशरूम को हम ऐसे लिखते हैं, मशरूम, मशरूम, ठीक है। और वो जो पुरानी फसलें हैं वो क्या है, गेहूं, कपास, ये सारी पुरानी हैं। अब आगे क्या है, किसी एक फसल के बारे में अपने बड़ों से जानकारी प्राप्त करके लिखो। जानकारी प्राप्त करनी है और उसने लिखना है कोई भी फसल, जैसे फसल का नाम पहले लिखना है, फसल के नाम, तो मैं एक गेहूं के बारे में कर देती हूँ क्योंकि गेहूं पूरे हरियाणा में लगाया जाता है, तो ये लिख देती हूँ मैं गेहूं, ठीक है। इसी के बारे में हम कर लेते हैं। उसका क्या है, बोने का समय हमने क्या देखा, कौन सा है बोने का समय, अक्टूबर और नवंबर, ये दो महीनों में बोया जाता है ना, अक्टूबर नवंबर, ठीक है, ये दो महीनों में बोया जाता है। और निराई गुड़ाई का समय कब है, निराई गुड़ाई का जब अक्टूबर नवंबर हो गए, दिसंबर में उसकी छोटी छोटी कोंपलें थोड़ी सी बड़ी हो गई, तो जनवरी का महीना लगते ही हम इसकी निराई गुड़ाई कर देते हैं, क्योंकि पहले हम इसकी निराई गुड़ाई करके ही लगाते हैं ना, तो महीना लग जाता है इसको दोबारा से खरपतवार उगाने में।
उगने में। सिंचाई का समय, अब सिंचाई कब करेंगे? जब हमने लिखा लगा दी है तो अक्टूबर नवंबर में लगाई है तो एक बार पहले हम दिसंबर में कर देंगे, फिर निराई गुड़ाई जनवरी में कर दी तो फरवरी में, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, तीन महीने में हमने सिंचाई करनी होती है। यहाँ लिख देंगे दिसंबर, जनवरी, फरवरी, ये तीन महीने हमें इसकी देखकर सिंचाई करनी पड़ती है, ठीक है। उसके बाद नहीं करनी होती है। काटने का समय कब होता है? अप्रैल में जाकर ये तैयार होती है। जनवरी, फरवरी तक हमने पानी दिया, मार्च में ये पककर पूरी गोल्डन यानी कि सुनहरी रंग की होती है। तो काटते कब है हम? अप्रैल के महीने में ये तैयार हो जाती है तो काटते हैं अप्रैल में। इकट्ठा रखने का स्थान हम इसको कहाँ रखते हैं? भंडारण जो होती है हमारी टैंकियाँ होती हैं उसमें हम रखते हैं। बेचने का स्थान कहाँ जाते हैं हम? ये गेहूँ अनाज है तो अनाज मंडी में जाते हैं हम, अनाज मंडी, ठीक है। खेतों से मंडी तक पहुँचाने का तो आपके पास जो भी है साधन, हमारे पास जैसे ट्रैक्टर है, अगर नहीं भी है तो हम क्या करते हैं, ट्रैक्टर को किराए पर ले लेते हैं, लेके जाते हैं ना फिर ट्रैक्टर या फिर ट्रॉली लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, अगला प्रश्न नंबर चार है, इस फसल का चित्र बनाओ और रंग भरो। इसमें आपने क्या करना है, अगर आपसे गेहूं का, ठीक है, अगर आपसे गेहूं की बाली का चित्र बनता है तो अच्छी बात है, नहीं तो आपने क्या करना है, गेहूं की जहां से भी तस्वीर मिले या पुरानी किताब हो कहीं से भी मिले उसको काट कर यहाँ चिपका दोगे, ठीक है। इस तरह से आपका ये पूरा पाठ कंप्लीट हो जाता है। उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ आया होगा। धन्यवाद।